जैसा कि भारत और नेपाल इन दोनों देशों के बीच कुछ वक्त से सीमा विवाद चल रहा है, कालापानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा को लेकर। हालांकि इस पर मैंने दो वीडियोस ऑलरेडी बनाए हुए हैं, पार्ट वन और पार्ट टू, जिस पर मैंने काफी संक्षिप्त और काफी डिटेल में इस Border Dispute जो है कालापानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा, इसको मैंने डिफाइन किया है। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा, वहां जाकर आप दोनों वीडियोस को देख पाएंगे। और आज मैं जो दोबारा फिर से सीमा विवाद के ऊपर बात कर रहा हूं, ये होगा part three. But before starting today's video मैं एक रिक्वेस्ट आपसे करना चाहता हूं, पूरा वीडियो देखना। होता ये है ना, साठ परसेंट सत्तर परसेंट वीडियो आप देख लेते हो और एक कंक्लूजन में पहुंचकर आप कमेंट करते हैं। बट अच्छा यहां पर यह होगा कि आप पूरा का पूरा वीडियो देखिए, उसके बाद आप कमेंट करिए। तो चले फिर वीडियो हम शुरू करते हैं। तो जैसा कि ये जो सीमा विवाद है कालापानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा, इसको लेकर नेपाल के अंदर एक विशेष कमेटी का गठन किया गया था। आप कह सकते हैं कि एक विशेष पैनल बनाया गया था और उस पैनल का मुख्य कार्य क्या था? साक्ष्य इकट्ठा करना, यानी कि सबूत, यानी कि proof. Regarding what? Regarding Kalapani, Lipulekh और लिम्पियाधुरा। हाल में कमेटी ने एक रिपोर्ट तैयार की और वो रिपोर्ट उन्होंने नेपाल के विदेश मंत्री प्रदीप कुमार ग्यावले को सौंपी। अब इस कमेटी का गठन कालापानी, लिपुलेख, लिम्पियाधुरा को नेपाल दावे के समर्थन में ऐतिहासिक सबूत को जुटाने के लिए जून दो हज़ार बीस में इस कमेटी का गठन किया गया था। अब नौ सदस्यों की इस कमेटी ने हाल में जो रिपोर्ट pradeep gya को सौंपी दे दी, उसके बाद pradeep gya ने एक बार फिर से ये कहा, उन्होंने फिर से भारत से बातचीत का अनुरोध किया। अब हम बात करते हैं भारत की। भारत ने नवंबर दो हज़ार उन्नीस को एक नक्शा जारी किया था और उसके ठीक छह महीने बाद यानी कि मई दो हज़ार बीस में नेपाल ने भी एक नया नक्शा जारी कर दिया और जिसमें उत्तराखंड के तीन क्षेत्रों पर नेपाल ने अपना दावा जताया और उस नक्शे को नेपाली संसद में एक्सेप्ट भी कर लिया गया। लेकिन उसी समय तत्काल भारत ने इस पर विरोध जताया था, आपत्ति जताई थी। इनफैक्ट इस पैनल ने जो रिपोर्ट सबमिट की और रिपोर्ट मिलने के बाद रिपोर्ट के अनुसार प्रदीप कुमार ग्यावले ने कहा कि नेपाल और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच सन अठारह सौ सोलह में हुई सुगौली संधि में भारत के साथ नेपाल के सीमा सीमांकन का मुख्य आधार माना गया है। और उन्होंने एक बात और कही कि भाई ये जो कमेटी का गठन किया गया, इस कमेटी को बनाने का जो पर्पस और जो उद्देश्य क्या था वो था सीमावर्ता में नेपाल पक्ष को मजबूत बनाना। उन्होंने ये भी कहा कि भाई कमेटी ने अपने काम को बखूबी अंजाम दिया है, कमेटी ने जो काम किया उस पर नेपाल के दावे को सही साबित करने के लिए उन्होंने बहुत सारे साक्ष्य और बहुत सारे प्रूफ को उन्होंने एकत्रित किया है। इनफैक्ट कमेटी ने अपने अध्ययन के दौरान पूर्व सरकारी अधिकारियों, राजनेताओं, पत्रकारों, सुरक्षा एजेंसियों और नौकरशाहों का भी साक्षात्कार किया।
इनफैक्ट जब इस कमेटी का गठन किया गया था उस वक्त भी काफी विवाद खड़ा हुआ, काफी आपत्ति जताई गई थी कुछ विशेषज्ञों के द्वारा। उन्होंने यह कहा कि भाई मई में जब Nepal ने नया नक्शा जारी किया और उस नक्शे को नेपाली संसद में अप्रूवल मिला तो फिर कमेटी का गठन क्यों करना, इस पर भी आपत्ति जताई गई। पर समझने वाली बात यहां पर यह है कि दोनों देशों के बीच जो यह Border Dispute एराइज हुआ, ये कालापानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा, ये कैसे हुआ, इसका मुख्य कारण क्या? भाई भारत के जो रक्षा मंत्री है Rajnath Singh द्वारा 8 मई को उत्तराखंड के दारचूला लिपुलेख दर्रा मार्ग को जोड़ने वाली लगभग 80 किलोमीटर लंबी सड़क का उन्होंने उद्घाटन किया, जिसकी वजह से विवाद खड़ा हो गया। यहीं से मनमुटाव की स्थिति उत्पन्न हुई। इनफैक्ट प्रदीप कुमार ग्यावले का यह भी कहना है कि पैनल ने जो रिपोर्ट सबमिट की है, पैनल ने जो सबूत इकट्ठा किया है, वो कहीं ना कहीं ये दर्शा रहा है कि Nepal ने जो दावा किया वो सही है। पैनल ने रिपोर्ट के अंदर कुछ ऐतिहासिक दस्तावेजों को भी सबमिट किया जो ये दर्शा रहे हैं कि कालापानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा Nepal के क्षेत्र पर आता है। लेकिन इस चीज को बेहतर समझ सकती है दोनों देश की गवर्नमेंट जब वो औपचारिक तौर पर बैठेंगे, बातचीत करेंगे। और एक बात और कही जा रही थी वो ये कि भाई कोविड नाइनटीन चल रहा है, ये पैंडेमिक के क्राइसिस के वक्त जो भारत और चाइना का विवाद चल रहा था पूर्वी लद्दाख मामले में, उस वक्त भारत ने चाइना से बातचीत की, औपचारिक तौर पर बातचीत की। लेकिन Nepal का यह कहना है कि भाई भारत हमको अवॉइड कर रहा है, भारत हमसे बात ही नहीं करना चाहता। और pradeep gya ने एक बात और कही है कि नेपाली सरकार और Nepal देश भारत से कभी भी इस विषय पर बात करने के लिए औपचारिक तौर पर तैयार है। यहां पर एक बात कहूंगा दोनों देश के लोगों को कि आप किसी भी कंक्लूजन में पहुंचने से पहले पूरा रिसर्च जरूर किया करिए, पूरा डीप रिसर्च करिए। क्या होता है, आप कुछ वीडियोस को देख लेते हैं या फिर मैं कहूँ कुछ न्यूज़ चैनल को सुनते हैं और आप एक कंक्लूजन में पहुंच जाते हैं। हो सकता है कि हम कितने गलत हैं या फिर हम कितने सही हैं, इसका कैलकुलेशन हम अभी नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन जब हम डीप रिसर्च करते हैं, चीज़ों को समझते हैं, तो हमको समझ में आता है चीज़ें, हम भली भांति चीज़ों को समझते हैं। और मैं एक बात कह सकता हूँ भाई दोनों देशों का जो संबंध है ना वो बहुत अटूट है। हाल में ही जो ट्रेन की न्यूज़ आई थी उस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है कि भारत की तरफ से Nepal पर ट्रेन गई गई थी, Nepal को ट्रेन दी गई थी, Nepal ने कुछ ट्रेन बाय की थी भारत से। और जो पेट्रोलियम पाइपलाइन के मुद्दा आया था, बीच में न्यूज़ आई थी, उस पर भी मैंने वीडियो बनाया। तो ये दर्शाता है कि दोनों देश आपस में बहुत ज़्यादा कनेक्ट हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और हाँ भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भाई बेल आइकन दबाकर उसको ऑल कर देना। मुझे इतने धैर्यपूर्वक और इतने अच्छे से सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।